हेलो दोस्तों, welcome to our channel be a programmer में। सो आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में पांच JOB ROLES के बारे में बात करने वाले हैं। सारे कोई भी ग्रेजुएट्स अप्लाई कर सकते हैं और बहुत लोगों की ये शिकायत थी कि मैं बस I mean, मतलब बड़े-बड़े शहरों के लिए पोस्ट करता हूँ। सो ये सारे JOB ROLES जो है ना वो आप कहीं से हो तो अप्लाई कर सकते हो डेफिनेटली। एंड अगर क्या नाम उस पर्टिकुलर शहर से हो तभी भी अप्लाई कर सकते हो, किसी और शहर से हो तभी भी अप्लाई कर सकते हो। वर्क फ्रॉम होम कभी नहीं है, ठीक है, because it is a banking, bank से रिलेटेड जॉब है, that is HDFC। And अगर आपको ऐसा लगता है कि हाँ इनसे रिस्पॉन्स नहीं आता है, सो ये वाला स्क्रीनशॉट देखो, दैट समवन, एक बंदा है, he has been placed as a phone banking officer in ICICI through these kind of videos only. तो वीडियो को लास्ट तक देखोगे तभी समझ में आएगा। तो वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब जरूर करना चैनल को, कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हो। And we will be talking about everything in this particular video. Eligibility की एकदम डिटेल में बात करने वाले हैं, शॉर्टलिस्टिंग कैसे होगी, मतलब चांसेस कैसे बढ़ेंगे आपके शॉर्टलिस्टिंग के रेज्यूमे के थ्रू, उसकी बात करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में। तो चलते हैं स्क्रीन पे, सब कुछ बात करेंगे। और डिफरेंट डिफरेंट JOB ROLES भी हैं, बट फ्रेशर्स के लिए सारे हैं, मतलब फ्रेशर के लिए सारा है। और कोई भी ग्रेजुएट, मतलब B A, B com, B C A, किसी भी ग्रेजुएट से हो, मास्टर से हो, ग्रेजुएट हो, कोई भी अप्लाई कर सकते हो डेफिनेटली। चलते हैं स्क्रीन पे, स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखेंगे उसको। उससे पहले मैं Relevel के बारे में आपको बताना चाहूंगा। That is Relevel has, if you don't know about the Relevel, Relevel is a platform जहां से आपको टॉप स्टार्टअप्स ऑफ इंडिया में चांसेस मिलते हैं जॉब करने की, जिसके थ्रू अगर आप डायरेक्ट कभी अप्लाई करोगे उन कंपनीज में ना, हो सकता है आपकी शॉर्टलिस्टिंग ना हो, but if you get a score through Relevel, मतलब एग्जाम दिया Relevel के थ्रू, उसका स्कोर मिला, फिर डायरेक्टली मैं अप्लाई किया, उसके बाद अच्छी अच्छी company like CRED, one M G, Razorpay, these kind of companies, Paytm, और भी ढेर सारी कंपनीज है, number of companies are there, you can get shortlisted and you can get packages of up to 40 LPA, 50 LPA, there are these kind of packages. Minimum अगर आप टेक के लिए जा रहे हो तो मिनिमम आपके पैकेज है 6 LPA, अगर आप नॉन टेक के लिए जा रहे हो मिनिमम पैकेज है 4 LPA, ठीक है। मिनिमम मैक्सिमम तो कुछ भी ले लो, मिनिमम इज दिस, ठीक है। About 700 plus companies are hiring through this particular platform, तो आप अकॉर्डिंगली आपको सारे लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जाके अप्लाई करो, definitely it will be beneficial. और कोई भी कूलिंग पीरियड नहीं है, आप अगर अनफॉर्चुनेटली अगर नहीं क्लियर कर पाते हो टेस्ट, फिर से आप फ्री ऑफ कॉस्ट फिर से भर सकते हो, you can give the test. Definitely it is a very big advantage, many people have got placed, बहुत ढेर सारे लोगों को फायदा हुआ है। तो जाके डिस्क्रिप्शन में जाओ, लिंक उठाओ और जाके अप्लाई करो डायरेक्टली। यार जाओ, किस चीज़ का इंतजार कर रहे हो। अब चलते हैं अपने HDFC वाले जॉब रोल पे। सो जैसे कि देख पा रहे हो ये पर्टिकुलर पे, लाइक यहाँ पे मैंने लिंक्स रखे हुए हैं, ऐसे मैं वेबसाइट पे अपने सारा लिस्ट आउट कर दूंगा और जिसके लिए भी आपको अप्लाई करना है उसके लिए आप जाके टैप करके खोल सकते हो। ऐसे मैं दूंगा लिंक ना, सो इट बिकम्स, क्या कहते हैं उसमें एलिजिबिलिटीज वगैरह देखने में थोड़ा वो लगता है, तो मैं अपने वेबसाइट पे सब कुछ लिस्ट कर दूंगा, it will be easy for you, ठीक है। तो जैसे मैं इस वाले लिंक पे क्लिक करता हूँ, सो a page will open basically, this is the HDFC page, it is for Gorakhpur. यहाँ से मैं खुद हूँ गोरखपुर से, वहाँ से वहाँ के लिए। और आप बोल रहे थे ना कि बड़े बड़े शहरों के लिए बस मत पोस्ट करो, तो गोरखपुर के लिए लेके आया। Gorakhpur is also good city, definitely मैं वहीं से हूँ तो उसकी बड़ाई करूँगा। And it, you can work from there. ऐसे ही अगर क्या नाम है किसी और की भी बात करें, अगर हम ये वाला लिंक उठाएं and I go to this one और ये वाला पेज भी खोल लें, this one is for Kolkata, ठीक है। तो सारे जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में बात करते हैं, पहले एक के बारे में बात करते हैं।
अलग अलग JOB ROLES, जैसे ये एटीएम कोऑर्डिनेटर है, ये क्रेडिट अंडर राइटर है, ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट JOB ROLES है, सेम भी हो सकते हैं। बट मेन चीज़ क्या है, that if you are like zero years of experience you can apply. Fresher हो अप्लाई कर सकते हो, किसी भी ग्रेजुएट पे अप्लाई कर सकते हो, बिकॉज यहाँ पे कोई भी ग्रेजुएशन मेंशन नहीं है। And these are common jobs that किसी भी ग्रेजुएट से अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। सो सबसे पहली चीज़ दैट आर स्किल्स। स्किल्स सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। अगर हम जॉब्स में अप्लाई करने जा रहे हैं, हमारा रेज्यूम उससे मैच आउट होना चाहिए, बिकॉज आ, एक बंदा तो है नहीं जो HDFC के लिए अप्लाई कर रहा है, there are number of people who are applying, ठीक है। तो आपको वेट करके थोड़ा सा ट्राई आउट करना है, चीज़ों को आपको सुधारना है, रेज्यूमे को सुधारना है, पढ़ना है, टाइम देना है, तभी आप हो सकता है शॉर्टलिस्टिंग में हेल्प हो, ठीक है। सबसे पहली चीज़ sales and influencing skills, banking product process knowledge, मतलब वो बैंकिंग के प्रोडक्ट्स जो हैं उसके नॉलेज होना चाहिए, उसकी तो आपको प्रॉपर ट्रेनिंग मिलेगी। When you will be selected ना, you will get a proper training, but definitely आपका जो इंटरव्यू होगा उसको डिपेंड करता है, लाइक उसमें क्वेश्चन ज़रूर होंगे HDFC के प्रोडक्ट्स के बारे में, HDFC के बारे में, सो आपको थोड़ा बहुत पढ़ना पड़ेगा उसके बारे में, so it will be helpful. Next thing, communication skills are really very important if you are going for any communication skills, मतलब किसी भी कंपनी के लिए जा रहे हो, communication skills are like it is very very common, very very important role, ठीक है, कम्युनिकेशन स्किल्स। उसके बाद फिर आता है knowledge competition and current financial industry, मतलब जो ट्रेंड चल रहे हैं फाइनेंशियल इंडस्ट्री में उसका आपको नॉलेज होना चाहिए। And these are the things, यहाँ पे देखो monthly reporting of cash verification, मतलब जो एटीएम्स वगैरह में एटीएम कोऑर्डिनेटर आप हो तो एटीएम्स वगैरह में जो कैश पड़ते हैं उसकी रिपोर्टिंग आपको रखनी है कि इस महीने में कितना कैश पड़ा इस एटीएम में, उसकी आपको रिपोर्टिंग रखनी है, ठीक है। उसके बाद मैनेज प्रोसेस एंडरेंस, मतलब डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर्स होते हैं रिपोर्टिंग के, कि सपोज कितना कैश भरा, चार्ट वगैरह के through, there are different different methods, ठीक है, तो उसके थ्रू आपको देखना है। Next thing, to ensure all the sites related issues and adequately captured in the site verification report, मतलब रिपोर्टिंग, मेनली आपको रिपोर्टिंग बनानी, रिपोर्ट्स बनानी है कि हाँ इस बंदे ने अगर इस पर्टिकुलर एटीएम में जाके वो सारी चीज़ें की हैं, कैश भरा है तो कितना भरा है, इस मंथ के अकॉर्डिंग कितना भराया, कि, किस दिन कितना ज़्यादा कैश लगा, किस दिन कितना ज़्यादा विड्रॉल हुआ, ये सारी चीज़ का आपको प्रॉपर रिपोर्ट रखना है, because that is important. And the details of cash audits, audits वगैरह होते हैं तो वो सारी चीज़ों का आपको रखना है। नेक्स्ट थिंग यहाँ पे देख सकते हो that these are the things, ठीक है। ऐसे ही सिमिलरली कंटेंट अंडर राइटर, ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट, सपोज मैं इस वाले के लिए जाता हूँ, I will click on this and I will go to this one. Suppose similarly अगर मैं सारा खोल लूँ, आई विल शो यू, तो यहाँ पे मैंने सारा खोल लिया। This is also for authoriser, this is for Noida Uttar Pradesh, this is for Mumbai Maharashtra authoriser A R L O, this is this is for Hyderabad Telangana. All are for the fresher, freshers के लिए सारे हैं। ये एटीएम कोऑर्डिनेटर है, this and this Gorakhpur one is same and this is different credit underwriter, then this is ऑथराइजर आर एल ओ, यहाँ पे आपको देखना है what is the job description, what are the skills, ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। You need to give time, you have to study this and definitely application process देखो मैंने पहले दिखाया आपको, अगर मैं दिखाना चाहूँ फिर से, you can also log in if you don't have an account, just click on this. आपको अपलोड करना पड़ेगा रेज्यूमे। रेज्यूमे जब अपलोड करते हो ना उसके थ्रू भी आपका अकाउंट बनता है, ठीक है। तो जैसे मैंने अपलोड किया, I will click on I am not a robot, it will fetch सारी इन्फॉर्मेशन फेच करेगा, everything it will fetch, it will take some time to process. और यहाँ पे ये सारी डिटेल्स आ गई हैं, इट हैज बीन फेच्ड, मतलब रेज्यूमे से ही आया, ऐसा नहीं है मैंने अलग से भरा है। यहाँ पे फोन नंबर भी भर देते हैं because these are things required, ठीक है। तो ये मैंने भर दिया। And if you are experience, अगर आपको कोई एक्सपीरियंस भर सकते हो, नो कोई एक्सपीरियंस जीरो भर दो। And what is your location, location आप चेंज कर सकते हो, can also change your location. And यहाँ पे अपना अपना इंडिया पहले सेलेक्ट कर लो, what you are from India, then I am from, suppose you are currently in Uttar Pradesh, then click on Uttar Pradesh. अगर किसी किसी भी लोकेशन करेंटली जहाँ पे हो उसके हिसाब से अपना चूज आउट कर लो। उसके बाद I will click on this and I will search for my city, कोई भी सिटी एक चूज आउट करूंगा। सपोज कोई भी एक सिटी मैंने डाल दिया, सपोज फॉर एग्जाम्पल ये वाला सिटी डाल दिया। देन प्रेफरेंस, आप अपना प्रेफरेंस, तीन प्रेफरेंस एटमोस्ट डाल सकते हो, ऑप्शनल है। पहला तो आपको मैंडेटरी एक लोकेशन, और आगे का आपको ऑप्शनल है, ऑप्शन डिपेंड करेगा आपके ऊपर कौन सा प्रेफरेंस डालना चाहते हो। देन योर डेजिग्नेशन, डेजिग्नेशन आपको डालना है, what is your title designation, मतलब अगर आपका कोई नहीं है, suppose if you don't have an designation, you are a student और you have just been pass out, तो यहाँ पे कोई भी डेजिग्नेशन डालने की जरूरत नहीं है। एंड ऑलरेडी रजिस्टर्ड, मतलब मैं ऑलरेडी रजिस्टर्ड हूँ इसलिए ऐसे दिखा रहा है। Then I will change my mail ID, मैं मेल आईडी अपना चेंज करता हूँ, आई विल शो यू. तो यहाँ पे जो भी रजिस्ट्रेशन, मैं पहले से रजिस्टर्ड हूँ इस वजह से दिखा रहा था। Then I have clicked on this, तो फिर मेरे पास एक ओटीपी जाएगा ईमेल आईडी पे, वो मेरे को वेरीफाई करना है। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरी ईमेल आईडी जो मैंने रजिस्टर की थी उससे यहाँ पे ओटीपी आया। This OTP I need fill out, यहाँ को ले जाना है और यहाँ पे जो भी है वहाँ पे पेस्ट कर सकते हो और वेरीफाई क्लिक कर सकते हो। That is it. Successfully verification के बाद आपको पासवर्ड वगैरह डालना है। जैसे मैं एक पासवर्ड चूज आउट कर रहा हूँ और आपको सारे नॉर्म्स के थ्रू, जैसे कैपिटल लेटर होने चाहिए ताकि आपका अकाउंट भी सिक्योर रहे, ठीक है। तो these are the things that are required. जैसे मैं भर रहा हूँ, this I have filled and I will click on done, that is it. बहुत ही नॉर्मल प्रोसेस। यहाँ पे मैं लॉग इन हो चुका हूँ। अब मेरे को क्या करना है, अप्लाई पे टैप करूंगा तो एक पेज खुलेगा और मेरा एप्लीकेशन होगा, ठीक है। अब एप्लीकेशन वो मेरा क्या था, वो मेरा बस लॉग इन हुआ है, that is logged in only. अब देखो यहाँ पे ये सारे देखो मैंने लॉग इन कर लिया, उसके बाद यहाँ पे अप्लाई पे टैप किया, फिर से आप रिफ्रेश हो सकता है करने की जरूरत पड़े या क्या नाम है, अगर ऐसा दिखा रहा है अप्लाई लॉग इन करने के बाद कोई दिक्कत नहीं है, फिर से वो वाली लिंक खोल लो, लॉग इन करने के बाद फिर से वो वाली लिंक खोलोगे ना तब वो एप्लीकेशन वाले प्रोसेस पे चला जाएगा अप्लाई पे क्लिक करके, ठीक है। नेक्स्ट थिंग, यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ अपनी डालनी है, that is whatever is your date of birth, ठीक है। तो ऐसे करके जाना है। If you have to go to nineteen ninety, I am from 1997, उसके बाद मेरा अक्टूबर है तो October I will click on my the date of birth. उसके बाद फिर what is your flat name, house number, ये सारी चीज़ भरनी है। Suppose I am just clicking, मतलब एक डमी मैं डाल रहा हूँ आपको दिखाने के लिए बस। उसके बाद यहाँ पे अपना इंडिया चूज करना है, then your state you have to choose, then your एक सिटी आपको चूज करनी है, कोई भी random city I have choose, तो यहाँ पे मैंने चूज कर लिया। उसके बाद अपना पोस्टल कोड, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने अपना पोस्टल कोड डाल दिया and this is also my permanent address, तो वो मैंने चूज आउट कर लिया। उसके बाद alternate number is optional, PAN number is mandatory, तो ये आपकी चीज़ भरनी पड़ेगी, दैट इज ऐसे ही रैंडम भर सकते हो या it will depend, it will also show. अगर आपका एक क्या कहते हैं सही नहीं है तो वो सही दिखाएगा, इट इज़ नॉट करेक्ट। जैसे यहाँ पे देखो इनवैलिड दिखा दिया। ये डालने के बाद मैंने नेक्स्ट किया, उसके बाद आपको ये आएगा दैट इज एजुकेशन डिटेल्स। ये सारी चीज़ आप फिल आउट करोगे तो मैं अगर दिखा रहा हूँ सारा ही दिखाई देता हूँ, ठीक है। It will take some time but definitely आपको एक आइडिया हो जाएगा। एप्लीकेशन प्रोसेस पूरा दिखा देता हूँ, it will be easy for you to fill out the form. कोई भी इशूज आते हैं आप नीचे कॉमेंट डाउन करके पूछ लेना, वरना आप सारा वीडियो में दिख ही रहा है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे एजुकेशन डिटेल्स मेरे को डालनी है, that is whichever institute you have study, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अपना इंस्टीट्यूट डाल दिया, it was mention, if it is not mention others का ऑप्शन जरूर होगा, तो वो फिल आउट कर देना। उसके बाद मैं 2016 से लेके 2022 का पास आउट हूँ, तो वो मैं चूज आउट कर रहा हूँ। जैसे ये चूज आउट कर लिया, उसका स्टार्ट डेट मेरा ये था 2020 में पास आउट हुआ हूँ। So I have click on this and I have clicked on this, that is it. ये चूज आउट हो गया। इसका लोकेशन आपका क्या था, एजुकेशन डिटेल्स के लोकेशन, पहले तो इंडिया था, उसके बाद स्टेट मेरा पंजाब था तो पंजाब मैंने टाइप कर दिया। उसके बाद आपका Muktsar, Malout, whatever, like I am from Muktsar, यहाँ पे मैंने ये डाल दिया, that is Bathinda. It was my this my full time education, it was it was a graduate program. उसके बाद मेरी डिटेल्स क्या थी, मैं बीटेक था तो बीटेक डाल दिया। उसके बाद yes it is my highest qualification and I will click on next, ठीक है। अब अगर मैं फ्रेशर हूँ तो कोई फ्रेशर टैप कर दो कोई इशूज नहीं आएगा, एक्सपीरियंस सारा आपको भरना पड़ेगा। तो अगर आप एक्सपीरियंस तो भरना तो पड़ेगा ही। Then I have to click on this and what is application source type, ठीक है। तो जैसे ही मैं वो सारा चीज़ कर लेता हूँ उसके बाद क्या नाम, मेल आ भी सकता नहीं भी आ सकता, डिपेंड करता है, हो सकता है थोड़ी देर बाद आए, इस वजह से मैं दिखा नहीं रहा हूँ वो चीज़, ठीक है। सो दिस वाज ऑल अबाउट वीडियो, यही सारी चीज़ें, सारा एप्लीकेशन प्रोसेस आपको दिखा दिया। तो प्लीज़ यार लाइक करना तो भूलना मत, नीचे आके लाइक जरूर कर लेना वीडियो को, सबसे ईजी स्टेप है, और सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, because these kind of videos will be coming regularly and all the links you will get in the description, definitely you should go and apply. So this was all about video, यही सारी चीज़ें जो मैं बताना चाह रहा था इस पर्टिकुलर वीडियो में। आपको ऐसी चीज़ें आपको डेली मिलती है चैनल पे, तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।